नमस्कार, मैं हूं इंद्र मोहन, आप देख रहे हैं bihar tak. लगभग तीन महीने के बाद Nitish Cabinet का विस्तार हो रहा है। बिहार में जो विधानसभा के सदस्यों की संख्या है दो सौ तैंतालीस, अगर उस अनुपात की बात करें तो कुल छत्तीस मंत्री हो सकते हैं। अभी Nitish Kumar को अगर जोड़ लें तो उनके साथ चौदह मंत्री Nitish Cabinet में हैं। अब यह कहा जा रहा है कि कल जो कैबिनेट का विस्तार होगा इसमें भी इस बार पूरी कैबिनेट नहीं होगी, यानी कि कुछ मंत्रियों को ही शपथ दिलाई जाएगी। हालांकि सूत्रों के हवाले से ये बात निकलकर सामने आ रही है कि हो सकता है कि बीजेपी की तरफ से नौ मंत्रियों को शपथ दिलाई जाए और JDU की तरफ से आठ मंत्रियों को शपथ दिलाई जाए। इस वीडियो में मैं आपको उन संभावित नामों के बारे में बताता हूं जो कल शपथ ले सकते हैं मंत्री के तौर पर नीतीश कैबिनेट के विस्तार में। बीजेपी से सबसे बड़ा नाम जो है वो Shahnawaz Hussain का है। दिल्ली में काफी बड़े नेता, केंद्रीय जो बीजेपी की टीम है उसमें काफी पैठ रखते हैं। हालांकि अब बीजेपी में वो एमएलसी एमएलसी चुने गए हैं और अब उन्हें ये कहा जा रहा है कि एक बड़ी जिम्मेदारी दी जा सकती है, यानी कि हैवीवेट मिनिस्ट्री जो होती है वो Shahnawaz Hussain के पास जा सकती है। वहीं Samrat Choudhary का भी नाम आ रहा है कि उन्हें भी कल मंत्री बनाया जा सकता है। Samrat Choudhary के नाम को लेकर हालांकि शुरू में ये बात कही जा रही थी कि Nitish Kumar को उनके नाम को लेकर आपत्ति थी क्योंकि वो पहले JDU में थे और Nitish Kumar का ये कहना था कि जो JDU छोड़कर बीजेपी में आए हैं वो बीजेपी के कोटे से मंत्री नहीं बन सकते। वहीं Nitin Naveen के लिए कहा जा रहा है कि Nitin Naveen को भी इस बार मंत्री बनाया जाएगा। वहीं Sanjeev Chaurasia भी मंत्रिमंडल का हिस्सा होंगे। वहीं JDU की बात करें तो बीएसपी छोड़कर JDU में शामिल हुए Jama Khan को मंत्री बनाया जा सकता है, Sanjay Jha को बनाया जा सकता है जो Nitish Kumar के काफी करीबी हैं और एमएलसी हैं। वहीं Summet Singh को भी मंत्री बनाया जा सकता है। Summet Singh निर्दलीय चुने गए हैं, बिहार में इकलौते निर्दलीय विधायक हैं जो जिन्होंने JDU को समर्थन दिया है, तो वो भी JDU के कोटे से कल मंत्री बन सकते हैं। वहीं JDU के कुछ और विधायकों की बात करें जिन जिनका जो कल शपथ ले सकते हैं उसमें Madan Sahani हैं। वहीं neeraj Kumar जो पहले neeraj Kumar एमएलसी हैं, मोकामा से आते हैं, तो neeraj Kumar भी कल मंत्री पद की शपथ ले सकते हैं। वहीं Jayant Kushwaha को भी मंत्री बनाया जा सकता है। वहीं कुछ और बीजेपी के नामों की बात करें तो sanjay Sarawagi, Bhagirathi Devi और Neeraj bablu को भी मंत्री बनाया जा सकता है। Neeraj bablu जो नाम है इसे आपने पिछले दिनों सुना होगा सुशांत सिंह राजपूत के मामले में। ये सुशांत सिंह राजपूत के भाई हैं, इन्हें भी मंत्री कल बनाया जा सकता है। तो ये वो प्रोबेबल नाम है जिन्हें कल मंत्री पद की शपथ दिलाई जाएगी। एक बार मैं फिर से आपको बता दूं कि बीजेपी कोटे से सबसे कद्दावर नेता Shahnawaz Hussain को मंत्री बनाया जा सकता है। वहीं Samrat Choudhary, Nitin Naveen, Sanjay Chaurasia भी मंत्री बन सकते हैं। वहीं JDU से Jama Khan, Sanjay Jha और Summet Singh को कल मंत्री पद की शपथ दिलाई जाएगी। आपको बता दूं कि कल बारह बजे से आप bihar tak पर देख सकते हैं नीतीश कैबिनेट के विस्तार को लाइव, और आप उस वीडियो पर कमेंट भी ले सकते हैं। साथ ही आप हमें ये भी बताएंगे कि आपके क्षेत्र से कौन किसे आप मंत्री के तौर पर नीतीश कैबिनेट में देखना चाहते हैं।